ट्वेंटी क्रिएशन चैनल में आप सभी का स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को टच कीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। नमस्कार शिक्षक साथियों, आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे 514 pt यानी कि शिक्षण अभ्यास के बारे में। जी हाँ, आपको 514 में क्या-क्या तैयार करना है और कैसे तैयार करना है, आज की वीडियो में हम इन्हीं बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले जो है आपका 14.1 में जो है पाठ्य योजना आपको तैयार करना है। ये आपके लिए 20 अंक निर्धारित किया गया है। फिर विषय वस्तु दक्षता, इसमें आपको क्या करना है, कैसे करना है, आगे हम चर्चा करेंगे। फिर शिक्षक परामर्श 15 अंक, फिर आपका पाठ्य एवं उसके प्रबंधन के छात्र अध्यापक की भागीदारी 15 अंक, फिर छात्र अध्यापक मूल्यांकन 10 अंक, फिर विद्यालय प्रमुख द्वारा शिक्षण अभ्यास प्रक्रिया का मूल्यांकन 25 अंक, यानी कि सौ गुणी दो करें तो अपन टोटल जो है पाँच सौ चौदह दो सौ अंक का है। तो इस प्रकार से इसमें सबसे पहले आपको पाठ्य योजना तैयार करना है। द मने कि आपके जो है 10 पाठ्य योजना आपको तैयार करना है। तो देखिए, पाठ्य योजना के जो प्रारूप इस प्रकार के होना चाहिए। अगर आप अभी तैयार किए हैं और ये निम्नलिखित बिंदु में से अगर कोई बिंदु नहीं है तो अभी आप ऐड कर सकते हैं। और यदि आप तैयार नहीं कर पा रहे हैं, यदि आपको चाहिए पाठ्य योजना पीडीएफ में, तो आप कमेंट करके और लाइक करके बता सकते हैं। तो देखिए, आपके जो पाठ्य योजना के प्रारूप है वो कुछ इस प्रकार के होगा। सामान्य पाठ्य योजना के प्रारूप को आपको तैयार करना है। सबसे पहले आपका नाम रहेगा, जिसमें आपको अपना नाम लिखना है। फिर विद्यालय, अपने विद्यालय का नाम लिखना है जहां पर अभी आप वर्तमान में काम कर रहे हैं। फिर आपको दिनांक लिखना है, पाठ को प्रस्तुत करने की तिथि इसमें आपको लिखना है। फिर कक्षा, जिस कक्षा में शिक्षण कराया वह कक्षा लिखे। यदि आप चौथी के लिए बना रहे हैं चौथी, पांचवी के लिए बना रहे हैं पांचवी। फिर आपका आएगा विषय, जिस विषय में आपने शिक्षण कराया उसका नाम लिखिए। फिर प्रकरण में जिस प्रकरण को पढ़ाने आप कक्षा में जाने वाले हैं उसका नाम लिखना है। फिर शिक्षण बिंदु, उन बिंदुओं को पहचान कर केंद्रित करना है जिन्हें आपको अधिगम होना है। फिर अधिगम उद्देश्य, अधिगम परिस्थितियों में व्यस्त होने के बाद उद्देश्यों को प्राप्त करना है। फिर पूर्व ज्ञान, प्रकरण शुरू करने से पहले आप अपने बच्चों से कुछ सवाल जवाब करना है कि जिस बिंदु को आप पढ़ा रहे हैं उस बिंदु के बारे में बच्चे पहले से क्या जानते हैं। फिर अधिगम संसाधन, अधिगम में प्रस्तावित शिक्षण अधिगम सामग्री यानी कि टीएलएम जो है, आप प्रस्तुत पाठ जो आप पाठ पढ़ा रहे हैं उसमें कौन-कौन से शिक्षण सामग्री का आवश्यकता है उनके बारे में यहाँ पर आपको जिक्र करना है। फिर आपका जो ग्यारहवां पॉइंट है, अधिगम प्रक्रिया यानी कि व्यूह रचना, उपयोग किए जाने वाली विधियों तकनीकों को पाठ योजना में स्पष्ट अंकित करना होगा, जैसे आगमन, निगमन, पूछताछ, परियोजना, समस्या समाधान, सहयोगात्मक एक साथ कार्य करना आदि रचनात्मक उपागम पर ध्यान केंद्रित करना होगा। यानी कि आप जो पढ़ा रहे हो वो कौन सी विधि से पढ़ा रहे हो और कौन से टीएलएम का आप उपयोग कर रहे हो, ये सारी चीज़ के बारे में व्यूह रचना में आपको लिखना है। फिर आपका बारहवां जो पॉइंट है परिचय, पूर्व ज्ञान का परीक्षण करने के बाद आप बच्चों को प्रोत्साहित करते हुए पाठ से परिचित कराओगे। आपको इन बिंदुओं को ध्यान में रखकर ही पाठ्य योजना करना है, तैयार करना है, क्योंकि आगे जो आप फॉर्मेट बताएंगे, आपके जो संस्था प्रमुख होंगे या फिर आपके जो पर्यवेक्षक होंगे, वो इन्हीं बिंदुओं के आधार पर आपको जो है अंक देंगे। जो बाकी पंद्रह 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 दस ये जो अंक है ये आपके पाठ्य योजना पर ही निर्भर करता है। तो इसलिए आप जो है पाठ्य योजना जब तैयार करते हैं तो इन बिंदुओं का विशेष ध्यान रखिएगा। फिर आपका जो यहाँ पर प्रस्तुतिकरण, पाठ का परिचय कराने के बाद आप शिक्षण बिंदुओं पर आधारित तर्कपूर्ण क्रमबद्ध तरीके से और सटीक व्यूह रचना के साथ पाठ वस्तु पर नेतृत्व बनाए रहेंगे, जिससे बच्चों को स्वयं का ज्ञान निर्माण करने में सहायता प्राप्त होगी। फिर चौदह पॉइंट है अधिगम क्रियाकलापों में निरंतरता। बच्चों के क्रियाकलापों, शिक्षण अधिगम सामग्री और मूल्यांकन के पदों के एक संक्षिप्त सूची बनानी होगी। पाठ का संगठन परस्पर क्रिया एवं प्रोत्साहनपूर्ण होगा, जिससे बच्चे अपने साथियों और अध्यापक से अवधारणा की स्पष्टता और अधिगम वृद्धि के लिए प्रश्न पूछेंगे। बच्चों के अनुभव का ध्यान रखते हुए अवधारणा की स्पष्टता के लिए उपयुक्त उदाहरणों के उपयोग की व्याख्या करनी होगी। ऐसी अधिगम स्थितियों का सृजन करना होगा जिससे बच्चे के, बच्चों के स्वयं के ज्ञान में बढ़ोतरी में सहायता मिले। तो ये अधिगम क्रियाकलापों में निरंतर पॉइंट में आपको इस प्रकार से तैयार करना है। अभी तक वीडियो को आपने अगर लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। अगर कोई भी समस्या हो और इंग्लिश में यदि आपको चाहिए तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। हिंदी वालों के लिए पीडीएफ जल्द ही उपलब्ध होगा और इस वीडियो का पीडीएफ आप चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर लिंक उपलब्ध है, वहां जाकर आप देख सकते हैं। अगर आपको लिंक नहीं मिल रहा है तो आप कमेंट करके बताइए, हम आपको लिंक देंगे। फिर जो पंद्रहवा पॉइंट आता है श्यामपट्ट सारांश। पाठ के अंत में बच्चों की ओर से संक्षिप्त सारांश श्यामपट्ट पर लिखने की आवश्यकता होती है। फिर सोलहवां बिंदु है मूल्यांकन। एक उदाहरण के द्वारा ये जानने की कोशिश करेंगे कि बच्चों के द्वारा सीखी गई पाठ्य वस्तु बच्चों के दैनिक जीवन की परिस्थितियों में कितनी उपयोगी है। अधिगम उद्देश्य पर आधारित होती है ये। फिर आपका, आपको जो है होमवर्क देना है। पाठ्य वस्तु से संबंधित अनुप्रयोगों पर आधारित गृह कार्यों को बच्चों को दिया जाए। बच्चों का गृहदत्त कार्य ऐसा नहीं होना चाहिए जिसको वे कि प्रत्यक्ष रूप से अपनी पाठ्य पुस्तक से नकल कर ले, यानी कि आपको अपने से भी देना है, कुछ सवाल जवाब जोड़ वगैरह है जो पाठ्य पुस्तक में ना हो। फिर आपका अठारहवां संदर्भित सामग्री। पाठ के प्रस्तुतिकरण में पाठ्य पुस्तक, अन्य पुस्तक के संदर्भित सामग्री आदि जिनका भी उपयोग हुआ है उनको भी आपको लिखने की आवश्यकता है आपके पाठ्य योजना में। फिर आपका जो आता है इस प्रकार से आपको जो 18 जो बिंदु है, इन बिंदुओं में से आपको सभी बिंदु का ध्यान में रखकर पाठ्य योजना तैयार करना है। फिर इसी के आधार पर आपको जो है इसमें रेटिंग किया जाएगा कि आप कितना अच्छा पाठ्य योजना बनाए हैं, उसके हिसाब से पाँच चार इस प्रकार से यह इसका स्केल है। अभी यहाँ पर देखिए।
यहाँ पर देखिए रेटिंग पैमाना, यदि आपका पाठ्य योजना अच्छा है तो उत्कृष्ट, अगर चार बहुत अच्छा, तीन अगर मिलता है अंक तो अच्छा है, दो है तो औसत, और एक असंतोषजनक। तो देखिए पाठ्य योजना जो अधिगम उद्देश्य में आपको मिलेगा, ठीक है, तो ये अधिगम उद्देश्य आपको रखना ही रखना है, ठीक है। आपके जो पाठ्य योजना आप तैयार कर रहे हैं उसमें आपका अधिगम उद्देश्य रखना ही रखना है, इसके आधार पर आपके जो है मूल्यांकन किया जाएगा। फिर दूसरा बिंदु पाठ्य विषय शिक्षण बिंदु और पूर्व ज्ञान, यानी कि जो बच्चों का पूर्व ज्ञान क्या है उसके आधार पर भी यहाँ पर आपको अंक मिलेगा। फिर अधिगम क्रियाकलाप, आप कौन सा जो है क्रियाकलाप उपयोग करते हैं, सटीकता, प्रभावपूर्णता, विभिन्नता या मौलिकता है कि नहीं, ये सारी चीज़ का जो है आपका आकलन किया जाएगा। फिर चौथा मूल्यांकन रचनात्मक एवं संकलित, स्पष्टता एवं सटीकता, विभाजन, पूर्वावलोकन, दत्त कार्य, यानी कि ये चार बिंदु के आधार पर आपके जो पाठ्य योजना है उसको देखा जाएगा। फिर आपका जो है तो इस प्रकार से आपका देखिए यहाँ पर बीस अंक, पाँच पाँच दस और ये पंद्रह और बीस, यानी कि आपका जो है पाठ्य योजना से संबंधित ये उद्देश्य हो गया, पाठ्य वस्तु, अधिगम क्रियाकलाप, मूल्यांकन, इसके आप, आपको जो पहला बिंदु है वो बीस अंक का निर्धारित होता है। फिर दूसरा बिंदु में क्या है, अधिगम स्थितियाँ, यानी कि आपका विषय वस्तु दक्षता कैसे रेटिंग करेंगे, कैसे आपको जो है मूल्यांकन करेंगे, इसके बारे में देखिए। तो यहाँ पर देखिए आप जो पाठ का परिचय दिए हैं, पूरे ज्ञान की जांच करना एवं प्रोत्साहन करना, इसके आधार पर पाठ का परिचय आप किस प्रकार से दिए हैं उसके आधार पर आपको रेटिंग किया जाएगा। फिर पाठ का विकास, सटीक शिक्षण व्यूह रचना, सटीकता, स्पष्टता के साथ पाठ्य वस्तु का सामान्यीकरण, तर्कपूर्ण एवं क्रमबद्ध अंकित करने में सहायता, ज्ञान कौशलों को लागू करने के अवसर प्रदान करना, सटीक शब्दों के साथ प्रोत्साहन कार्य एवं उद्देश्य की महत्ता के आधार पर समय प्रबंधन करना, ये सारी चीज़ आपके जो है मूल्यांकनकर्ता इन बिंदु को देखेंगे। फिर विषय में विश्वास किस प्रकार से है, तो ये तीन बिंदुओं के आधार पर आपका जो है, और ये निम्नलिखित जो फॉर्मेट है, अगर ये आपको पीडीएफ में चाहिए तो आप कमेंट कीजिए, हम ये फॉर्मेट पूरा आपको जो है हिंदी इंग्लिश दोनों में उपलब्ध कराएंगे। इस फॉर्मेट के आधार पर आपके मूल्यांकनकर्ता आपके नाम, विद्यालय के नाम, मूल्यांकनकर्ता के नाम, प्रकरण कौन से है, ये सारी चीज़ लिखकर जो है आपका मूल्यांकन करेंगे। फिर आपका जो आता है शिक्षक का मार्गदर्शन, तो यहाँ पर देखिए शिक्षक का मार्गदर्शन में जो है आपको क्या करना है, तो तीन बिंदु यहाँ पर देखिए, इन बिंदुओं के आधार पर आपको रेटिंग किया जाएगा। अन्य विषय के साथ बच्चों के द्वारा सहसंबंध आपके कैसे है, इसके आधार पर आपको रेटिंग किया जाएगा, आपका जो है मूल्यांकन किया जाएगा। फिर दूसरा बिंदु है बच्चों के द्वारा प्रश्न पूछने को उत्साहित करना, यानी कि आपके विद्यालय में देखा जाएगा कि आप किस प्रकार से उत्साहित किए हैं, आपके क्लास में देखा जाएगा। फिर इसके आधार पर आपको अंक दिया जाएगा। फिर शिक्षण अधिगम सामग्री का उपयोग आप किस प्रकार से करते हैं, आप करते भी हैं या नहीं, ये सारी यानी कि आप जो पाठ्य योजना में लिखे हैं उन टीएलएम का उपयोग आप करते हैं कि नहीं, इसके आधार पर आपको रेटिंग किया जाएगा। फिर आपका जो है आ, फिर यहाँ पर तीन बिंदुओं के आधार पर आपका जो है शिक्षक का मार्गदर्शन यानी कि टोटल जो पंद्रह नंबर का है ये यहाँ से आपको मिलेगा। फिर आपका जो नेक्स्ट जो पॉइंट है आपका जो 514 में पाठ में छात्र सहभागिता एवं इसका प्रबंधन, ठीक है, विद्यार्थियों की सहभागिता और इसका प्रबंधन, इसमें जो है आपको पंद्रह नंबर के निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर दिया जाएगा। विद्यार्थियों की सहभागिता में विभिन्न उद्दीपनों के द्वारा बच्चों के ध्यान को थामना और सुरक्षित रखना, बच्चों के प्रश्न पूछने को उत्साहित करने के द्वारा और शाब्दिक व अशाब्दिक संकेतों के उपयोग के द्वारा समूह क्रियाकलाप और पुनर्बल के द्वारा तथ्यों के लिए उत्साहित व जवाबदेह बनाना, ये सब चीज़ विद्यार्थियों के साथ सहभागिता आप दर्शाते हैं कि नहीं, इसके आधार पर आपको अंक दिया जाएगा। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए क्योंकि बहुत सारे शिक्षक साथी कंफ्यूज हैं कि हमको 514 में बनाना है क्या है। बहुत सारे शिक्षक साथी को बस इतना पता है कि बस पाठ्य योजना तैयार करना है, कितना तैयार करना है और कैसे तैयार करना है, ये सारी चीज़ आप जो है बहुत सारे शिक्षक साथियों को पता नहीं है। तो कृपया करके आप वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए, पाँच नए साथियों को तक शेयर कीजिए और उनको बोलिए कि उनको भी पाँच नए साथियों तक शेयर करें। तो फिर आपका जो दूसरा बिंदु है पाठ से संबद्धता, इसके आधार पर आपको जो है रेटिंग किया जाएगा। देखिए इनमें क्या देखेंगे, पाठ के मुख्य बिंदुओं का पुनरावलोकन, बच्चों के वर्तमान ज्ञान को भूत और भविष्य के ज्ञान से संबंधित करने में सहायता करना, इन बिंदुओं को देखा जाएगा। बच्चों को स्पष्टता और अधिक जानकारी के लिए अवसर प्रदान करना, बच्चों में कार्य को पूरा करने की समझ का सृजन करना, कक्षा प्रबंधन, सतत सहभागिता। फिर अब नेक्स्ट जो बिंदु है कक्षा प्रबंधन, आप कक्षा मैनेजमेंट कैसे करते हैं क्लासरूम को, वो इनके आधार पर भी आपको जो है अंक दिया जाएगा। सतत सहभागिता के लिए पुनर्बल करना, स्वतंत्रता वातावरण प्रदान करना, समूह भावना का निर्माण करना, व्यक्तित्व विभिन्नता एवं बच्चों को समस्या से सामना करने की योग्य बनाना। तो इन बिंदुओं के आधार पर आपको जो है पाठ में छात्र सहभागिता एवं इसका प्रबंधन के आधार पर आपको पंद्रह अंक दिया जाएगा। यानी कि हम कहें साफ शब्दों में जो 514 है पूरा कार्यशाला आधारित गतिविधि है, जो आप स्कूल में कार्य करेंगे बच्चों के साथ, वो जो मूल्यांकन करता देखेंगे उसके आधार पर आपको अंक मिलेगा। फिर आपका जो आता है विद्यार्थियों का मूल्यांकन, छात्र मूल्यांकन, ये आपका दस अंक का है, तो ये निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर आपको दिया जाएगा। सभी स्तरों पर अधिगम कठिनाइयों की पहचान करना, प्रत्येक शिक्षण बिंदु के समक्ष के लिए सुनिश्चित संपूर्ण उद्देश्यों की वास्तविकता के लिए सुरक्षितता, ठीक है, इनके आधार पर आपको मिलेगा। फिर आपको जांच करना, दिए हुए उपयुक्त दत्त कार्य की जांच करना, तो ये दो बिंदुओं के आधार पर विद्यार्थियों का मूल्यांकन के संबंधित आपको अंक दिया जाएगा। फिर विद्यालय प्रमुख के द्वारा शिक्षण अभ्यास प्रक्रिया के मूल्यांकन की रिपोर्ट, यानी कि यह जो है आपका पच्चीस अंक का, ये बहुत महत्वपूर्ण है। ये फॉर्मेट को हम आपको उपलब्ध कराएंगे, आप कमेंट करके बताइए यदि आपको चाहिए तो हम हिंदी इंग्लिश दोनों में पीडीएफ बनाकर आपको देंगे। आप इसको डाउनलोड करके प्रिंट प्रिंट आउट करके आप जो है अपने संस्था प्रमुख को देकर आप उनको बता सकते हैं कि इनके आधार पर आपको तैयार करना है। तो देखिए यहाँ पर जो आपका जो विद्यालय प्रधान प्रधान द्वारा शिक्षण अभ्यास प्रक्रिया का मूल्यांकन जो करेंगे आप सबसे पहले आपका नाम रहेगा, प्रशिक्षु शिक्षक का नाम यानी कि आपका नाम, नामांकन संख्या यानी कि इनरोलमेंट नंबर, विद्यालय का नाम और पता। प्रशिक्षु शिक्षक को निम्नलिखित विशेषताओं के आधार पर जांच बिंदु पैमाने की सहायता से रेटिंग किया जाएगा। तो पहली व्यक्तिगत विशेषताएं, आप में क्या विशेषताएं हैं इन बिंदुओं को देखा जाएगा, यानी कि आप टाइम पर आते हैं या प्रथम कार्यवाही कक्षा प्रबंधन की क्षमता है, विद्यालय स्टाफ के साथ आपके कैसे संबंध है, सहयोगात्मक विद्यालय के विशेष कार्यक्रम में सहभागिता रखते हैं या नहीं रखते हैं, यानी कि आपके जो प्राचार्य है या फिर प्रधानाध्यापक आपके जो पूरे सत्र भर के जो गतिविधि है और आपके व्यवहार है उनका इन पे जो है आकलन करेंगे। फिर आपका आता है दूसरा सह शैक्षणिक क्रियाकलापों में सहभागिता। ठीक है, जो सह शैक्षणिक क्रियाकलाप है उनमें आप किस प्रकार, केवल आप जो विषय से संबंधित आपके जो पीरियड है उसी में आप जो है संलग्न रहते हैं या फिर सह शैक्षणिक क्रियाकलापों में भी भाग लेते हैं, इन पर आपको जो है मूल्यांकन किया जाएगा। सांस्कृतिक क्रियाकलाप, खेल, शैक्षणिक क्रियाकलाप, जैसे बहुत सारे जो टीचर होते हैं खेल में रुचि नहीं लेते तो वो अलग थलग रहते हैं, तो क्या आप वैसे हैं, तो उसके आधार पर आपको अंक दिए जाएगा। फिर तीसरा जो बिंदु है विद्यालय के कार्य में सहभागिता, पाठ तैयार करना, कक्षा में अधिगम स्थिति का सृजन करना, बेंच टेबल आदि सभी चीज़ का जो जो भी है वो सब चीज़ आप करते हैं, उन कार्यों में संलग्न रहते हैं कि नहीं रहते हैं, इन पर भी आपको अंक दिया जाएगा। फिर चौथा जो आता है वो ईमानदारी एवं श्रेष्ठता, गृहदत्त कार्य की गलतियों को सुधारना, परीक्षण और रिपोर्ट लिखना, परिश्रमी ईमानदारी और श्रेष्ठता, ये सारी चीज़ जो डेली डायरी वगैरह बनाते हैं, जो आप असाइनमेंट देते हैं, उन कार्यों को आप चेक करते हैं कि नहीं करते, इनके बारे में मूल्यांकन किया जाएगा। फिर पांचवा मौलिकता नवीनता, जो गृह कार्य वगैरह जो देते हैं उनका टेस्ट लगातार आप करते हैं कि नहीं, आपके जो काम में हमेशा नयापन आता है कि नहीं, इन बिंदुओं पर भी आपको जो है रेटिंग किया जाएगा, आपका आकलन किया जाएगा। तो इस प्रकार से 514 में आपको इन आधारों पर आपको जो है पाठ्य योजना तैयार करना है, यानी कि आपके जो 514 में पाठ्य योजना जो है मुख्य है और बाकी जो ये जि, जितना भी विषय वस्तु दक्षता, शिक्षा का मार्गदर्शन, पाठ में छात्र सहभागिता एवं इसका प्रबंधन, इन सारे चीज़ का यदि आपको फॉर्मेट चाहिए हिंदी इंग्लिश में तो कृपया करके आप कमेंट करेंगे। जब तक आप कमेंट नहीं करेंगे तब तक हम, हम समझ नहीं पाएंगे, क्योंकि कमेंट ही एक ऐसा माध्यम है जिनके साथ जो है हमारा और आपका जो संबंध बना हुआ है, इसके माध्यम से ही हमको पता चलता है कि आपको चाहिए या नहीं। इसलिए वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सभी जिन शिक्षक साथियों ने अभी तक 514 कार्यशाला आधारित गतिविधि तैयार नहीं किए हैं उन तक वीडियो को जरूर शेयर कीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।